जैसा कि आपने बताया था कि कम्प्यूटर में किसी प्रोग्राम पर कार्रे करने के लिए ओप्रेटिंग सिस्टम की आविशक्ता होती है क्या आप हमें ओप्रेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से बता सकती है बिल्कुल रोहन चलो हम उप्रेटिंग सिस्टम के बारे में विस्तार से विचार करते हैं उप्रेटिंग सिस्टम एक प्रुग्राम है जो कम्प्यूटर के अन्य प्रुग्राम उसे पारस पर एक संबंध स्थापित करने में हमारी सहायता करता है ओप्रेटिंग सिस्टम के बिना कम्प्यूटर बेकार है कई तरह के ओप्रेटिंग सिस्टम उपलब्द होते हैं ओप्रेटिंग सिस्टम प्रयोग करता वह कम्प्यूटर के मध्य एक माध्यम का कारे करता है सभी प्रोग्रामों को चलने के लिए ओप्रेटिंग सिस्टम की आवश्यक्ता होती है परंतो ओप्रेटिंग सिस्टम स्वता ही चालू होता है कम्प्यूटर को चालू करते ही ओप्रेटिंग सिस्टम स्वता ही चालू हो जाता है उप्रेटिंग सिस्टम के मुख्य कारे हैं यह कंप्यूटर को नियंत्रित करता है और उसके सभी भागों को उचित संबंध में लाता है यह उप्योग करता वह कंप्यूटर के मद्धे पारसपरिक संबंधों को सुगम करता है यह इंपुट वह आउटपुट यंत्रों को नियंत्रित करता है यह कंप्यूटर प्रग्राम के निश्पादन को नियंत्रित करता है यह कंप्यूटर की मुख्य मैमरी के प्रयोग को व्यवस्थत रखता है यह फाइलों को व्यवस्थित रखने वह उनसे काम लेने में आपकी सहायता करता है ओप्रेटिंग सिस्टम को दो भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है एक-एक कर हम इनके बारे में विचार करते हैं कारेक्टर यूजर इंटरफेस, CUI में किसी तरह के आइकॉन या चित्र नहीं होते है यह केबल लेख वा अक्षरों पर चलता है हम CUI पर लेखिये निर्देश जैसे रीनेम, CLS, CD, MD और DIR या डारेक्टरी पर कमांड निर्देश देकर कार्य कर सकते है CUI का एक उदाहरन है डिस्क ओपरेटिंग सिस्टम ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, GUI की प्रिष्ट भूमी चित्रवाली होती है और साथ-साथ बहुत सारे आइकॉन भी होते है GUI के उदाहरन है Windows XP, Windows XNT, Windows 7 और Ubuntu GUI को पुनह दो भागों में विभाजित किया जा सकता है सांपत्तिक, मालिकाना, सौफट्वेर और स्वतंत्र या मुक्त सौफट्वेर मालिकाना सौफट्वेर एक प्रकार का कंप्यूटर सौफट्वेर है जिसकी अनुग्यपती, कॉपिज़ाइट धारक के विशिष्ट कानूनी अधिकार के अधीन होती है मालिकाना सौफ्टवेर के उपयोग के लिए अनुग्यप्ति की आवशक्ता होती है जो उसकी फीस देने या भुक्तान करने के बाद ही प्राप्त होता है इनका प्रयोग वैद अनुग्यप्ति के बाद ही किया जा सकता है उप्योग करता इनको न तो परिवर्तित न साज़ा कर सकता है ना ही पढ़ सकता है और ना ही पुनर्वित्रित कर सकता है मालिकाना सौफ्ट्वेर के सामाने उधाहरण है Microsoft, Apple, INC, IBM, Operating System वो Unisys स्वतंत्र या मुक्त सौफ्ट्वेर वे सौफ्ट्वेर हैं जिनको उप्योग करता इन्टरनेट से बिना किसी फीज के डाउनलोड कर सकता है यह एक खुले लाइसेंस स्रोत के तहत उपलब्ध होते हैं जो उप्योग करता को सौफ्ट्वेर परिवर्तित करने साजा करने और पुनरवित्रित करने की आजादी देता है यदे भी परिवर्तन करने के लिए कॉपिराइट अधिकार नहीं दिये गए होते हैं स्वतंत्र या मुक्त सौफ्ट्वेर के सामान्य उदाहरण है युनिक्स, लाइनक्स ओरोरा यूएक्स और ओनिन सॉलरिस हमें Microsoft Windows के बारे में जानना चाहिए जो की सबसे ज्यादा प्रशुलित ओप्रेटिंग सिस्टम है अरे हां मैंने Microsoft Windows के बारे में बहुत सुना है Microsoft Windows Microsoft द्वारा विकसित किये गए एवं बेचे गए Graphical Interface ओप्रेटिंग सिस्टम की श्रंखला है अधिकतर जिन कंप्यूटरों का हम प्रयोग करते हैं उनमें Microsoft Windows का ओप्रेटिंग सिस्टम पूर्वस्धापित होता है यदि आपके कंप्यूटर में विंडो ओप्रेटिंग सिस्टम नहीं है तो आप अनुग्यप्त प्राप्त सौफ्ट्वेर प्रमानित सौफ्ट्वेर विक्रेता की यहां से खरीद सकते हैं इसके अतिरिक्त इस सौफ्ट्वेर को Microsoft की विब साइट से ओनलाइन भी खरीदा चा सकता है GUI इंटरफेस प्रोग्राम प्रयोग करने वह उनको संगठित करने में आपकी सहायता करता है Windows विजिविग प्रकार के इंटरफेस होते हैं जिसका अर्थ है कि जो आप देखते हैं वही आप प्राप्त करते हैं यदि आपके कंप्यूटर का ओप्रेटिंग सिस्टम Windows है तो कंप्यूटर चालू करते ही सबसे पहले दिखने वाली स्क्रीन Desktop कहलाती है आप Windows Desktop का प्रयोग सभी प्रोग्राम संचालित करने संगठित करने में कर सकते हैं Desktop दो भागों में विभाजित होता है मुख्य भाग या Windows Desktop तथा Task Bar नीचे पतली पट्टी को Task Bar कहते हैं Task Bar में Start बटन होता है जिसके जरिये हम कंप्यूटर के अन्य प्रोग्रामों तक पहुँच सकते हैं Task Bar की प्रिष्ट भूमी को Wallpaper कहते हैं कंप्यूटर आरंब करने पर सबसे पहले दिखने वाली स्क्रीन Desktop कहलाती है Desktop पर दिखने वाली छोटे छोटे चित्र आइकॉन कहलाते हैं यह आइकॉन File, Program और फोल्डर के शॉटकट छोटे रास्ते हैं जिनके जरिये इनमें आसानी से वा जल्दी से पहुँचा जा सकता है स्क्रीन के सबसे नीचे क्षितिच के समानांतर पट्टी को Task Bar कहते हैं Task Bar पर एक और Start बटन और दूसरे तरफ कई छोटे छोटे आइकॉन वा शॉटकट होते हैं कंप्यूटर पर चल रहे सभी उप्योजन वा Program टास्क बार पर आइकॉन के रूप में दिखते हैं कंप्यूटर पर चल रहे सभी एप्लिकेशन वा Program इनी आइकॉन के द्वारा Access उप्योग किये जा सकते हैं टास्क बार कंप्यूटर पर चल रहे विभिन्न प्रोग्रामों में एक से दूसरे पर जाने का रास्ता उपलब्ध कराता है यदि बहुत सारे एप्लिकेशन Program चल रहे हूं और टास्क बार पर सभी आइकॉनों के लिए प्रोग्रामों वो सिस्टम की अन्य उप्योगिताओं का प्रयोग कर सकते हैं स्टार्ट मेन्यों में मौजूद कंट्रोल पैनल का उप्योग कंप्यूटर में विभिन्न हाड़्वेर और सौट्वेर के विन्यासों या सेटिंग को बदलने के लिए किया जाता है स्टार्ट मेन्यों के हेल्प और सपोर्ट मेन्यों का उप्योग विन्डोज पर कारे के दौरान आवश्यक्ता पढ़ने पर सहायता प्राप्त करने के लिए किया जाता है स्टार्ट मेन्यों की सहायता से आप मात्र एक क्लिक में कंप्यूटर को बंद कर सकते हैं लोग ओफ या पुनेह चालू कर सकते हैं। निम्न प्रक्रिया से आप अपने सिस्टम की तारीख वो समय परिवर्तित कर सकते हैं। पहले टास्क बार पर दाई और दिख रहे तारीख वो समय पर क्लिक करें। तब एक घड़ी वो कैलेंडर प्रकट होगा। टास्क बार पर तारीख वो समय पर क्लिक करें। तब समय वो तारीख परिवर्तन लिंक पर क्लिक करें। तद पस्चाद समय वो तारीख परिवर्तन बटन पर क्लिक करें। समय वो तारीख निर्धारित करें। समय वैतारीख परिवर्तन को सुरक्षित करने के लिए हाँ पर क्लिक करें और समय वैतारीख डायलोग कोश्ट पर वापस आएं परिवर्तन सुरक्षित करने के लिए हाँ पर क्लिक करें समय वैतारीख डायलोग कोश्ट को बताएं डेस्क्टॉप दर्शाने वाली स्क्रीन का वह भाग है, जिसे आप कम्प्यूटर लॉग उन करने पर देखते हैं। आइकोनों के पीछे दिखने वाले चित्र, दृशिको, वाल पेपर, अत्वा डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी कहते हैं। जब आप अपने कम्प्यूटर को कुछ समय के लिए निश्क्रिय छोड़ देते हैं, तो एक चित्र अत्वा लेख की चल चित्र की प्रदर्शित होती है। इसे स्क्रीन सेवर कहते हैं। डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी परिवर्तित करना। आप अपने कम्प्यूटर के वाल पेपर अथवा डेस्क्टॉप की प्रिश्ट भूमी आइकॉनों को अपनी इच्छा के चित्र और दृश्च से बदल सकते हैं। पहला, डेस्क्टॉप के खाली स्थान पर माउस का दाया राइट क्लिक बटन दबाएं। ततपश्चात, सुची के वहक्तिक विकल्प पर क्लिक करें। ततपश्चात, डेस्क्टॉप की प्रिश्टॉभूमी लिंक पर क्लिक करें। ततपश्चात, चित्र का चैन करें और Desktop की प्रिष्ट भूमी की नियत करें अंत में Save या सुरक्षित बटन दबाकर परिवर्थनों को सुरक्षित करें Screen Saver नियत करना यदि आप Desktop की Screen Saver परिवर्थित करना चाहते हैं तो यह है प्रक्रिया अपनाए पहला Desktop के खाली स्थान पर उस Mouse का दाया राइट क्लिक बटन दबाएं तद पश्चाद सूची के वयक्तिक विकल्प पर क्लिक करें तद पश्चाद डेस्टॉप की स्क्रीन सेवर लिंक पर क्लिक करें तब स्क्रीन सेवर का ड्रॉप डाउन मेन्यू पर क्लिक कर सूची से स्क्रीन सेवर चुने तदपश्चाद स्क्रीन सेवर चालू करने के लिए वेट कॉम्बो बॉक्स से प्रतिक्षा समय के मिनट निर्धारित करें तदपश्चाद प्रिव्यू बटन पर क्लिक कर स्क्रीन सेवर देखें एक computer में operating system वो व्यक्तिगत कारिक्रमों के लिए उपलब्ध किसी सूचना को file कहते हैं। एक file, एक दस्तावेज, चित्र, संगीत या चलचित्र हो सकती है। धेर सारे file को एक स्थान पर रखने के लिए आप एक folder बनाते हैं। आप computer की किसी भी drive में file या folder बना सकते हैं। File या folder बनाने के पश्चात आप उसका नाम बदल सकते हैं। उसकी प्रतिली भी बना सकते हैं। उसे कहीं और paste कर सकते हैं। और उसे आवश्यक्ता अनुसार मिटा भी सकते हैं। हम किसी ड्राइव में एक नया फोल्डर कैसे बनाते हैं? आसान है, बस निम्न प्रक्रिया अपनाओ. पहले स्टार्ट बटन को दबा कर स्टार्ट मेन्यू को खोलें. तब कम्प्यूटर विंडो या विंडोज एक्स्प्लोर प्रदर्शित करने के लिए कम्प्यूटर पर क्लिक करें. तब डी ड्राइव में उपलब्द सामगरी देखने के लिए क्लिक डी ड्राइव पर क्लिक करें. तब नया folder बनाने के लिएooked menu bar में नए folder पर click करें नए folder को नाम दे सकते हैं और enter दबाएं आप folder के अंदर भी folder बना सकते हैं जिसे pillows folder कहते हैं एक folder का chain करें और उसे खोलें उसमें खाली स्थान पर right click करें तो pop up menu प्रकट होगा उसमें सबसे पहले नया पर क्लिक करें और फिर फोल्डर चुनें एक फोल्डर सुरुजित हो जाएगा फाइल फोल्डर को खोलने के लिए निम्न का अनुसरन करें पहले स्टार्ट पटन को दबा स्टार्ट मेन्यो को खोलें तब Computer Window या Windows Explorer प्रदर्शित करने के लिए Computer पर क्लिक करें। तब D Drive में उपलब्ध सामगरी देखने के लिए D Drive पर क्लिक करें। तब जिस Folder को आप खोलना चाहते हैं, उस पर Double Click करें। उसे Folder के अंदर जिस Sub Folder या File को आप खोलना चाहते हैं, पर Double Click करें। File या Folder को कैसे सनरक्षित करें या नाम बदलें। जब आप D Drive में Folder या Sub Folder या File बनाते हैं, तो स्वच आलित रूप से New Folder या New Text Document के नाम से सनरक्षित हो जाता है। Folder या Sub Folder या File का नाम बदलने के लिए उस पर Right Click करें। नए Pop-Up में नाम परिवर्थित करें, Rename चुने, नया नाम लिखे और Enter दबाएं। Folder या Sub Folder या File का नाम परिवर्थित हो जाएगा। Windows Operating System में कुछ सहायक सामगरी होती हैं, जो अत्यांत उपयोगी होती हैं। हम इन उपयोगी सामगरीयों में से कुछ के विशय में सीखते हैं। इन उपयोगी सामगरीयों को देखने के लिए निम्न निर्देशों का पालन करें। पहले Start बटन को दबा कर Start Menu को खोलें। ततपस्चात माउस से All Program पर चिन्हित करें। उसके बाद Accessories पर क्लिक करें। यहाँ पर विभिन Accessories की सुची होती है। संबंधित Accessories पर क्लिक करें। Paint का प्रयोग चित्रों को बनाने, परिवर्थित करने, एवं फोटो देखने के लिए होता है। आप Paint का प्रयोग रिक्त Paint क्षेत्र में चित्रकारी करने, अत्वा मुजूदा चित्र में चित्रकारी करने में कर सकते हैं। आप चित्र की प्रती लेकर किसी अन्य प्रलेक पर चित्का या पेस्ट कर सकते हैं। हम Paint का प्रयोग किस प्रकार करें। पेंट का उपयोग करने के लिए सर्व प्रथम स्टार्ट बटन को दबा स्टार्ट मेन्यू को खोलें, तद पश्चाद माउस से All Program पर चिन्हित करें, उसके बाद Accessories पर क्लिक करें, यहाँ पर विभिन Accessories की सूची होती है, Accessories पर क्लिक करें और Paint को चुनाव करें, तब Paint Window दिखने लगेगा, आप देखेंगे कि Paint Window चार भागों में विभाजित है, Paint Button, Quick Access Toolbar, Drawing Area, एवं Ribbon, Paint Button के साथ आप कई तरह के कारे कर सकते हैं, Paint Button के विभिन विकल्प हैं, खोलें, Open, नया, New, सनरक्षित करें, सेव और चापें, Print, Quick Access Toolbar अक्सर प्रयोग में लाई जाने वाले उपकरण जैसे Save, Redo और Undo तुरंत उपलब्द कराने में आपकी सहायता करता है, Ribbon में दो टैब होती हैं, Home और View, Home टैब उन उपकरणों को उपलब्द कराता है, जो चित्र बनाने अथवा उसे सुधारने में प्रयोगत होते हैं, यह क्लिप बोड, Brush, Tool, Shape और Color आधी होते हैं, क्लिप बोड में तीन विकल्प होते हैं, Cut, Copy वपेस्ट, जिन विकल्पों का प्रयोग कर आप Paint पर चुनी गई वस्तु को काट सकते हैं, प्रतिलीपी या प्रतिबिम्ब बना सकते हैं, अथवा चिपका सकते हैं, यह विकल्प एक ही विशे को कई बार प्रयोग करने में आपकी सहायता करता है, प्रतिबिम्ब का चुनाव आपको उन विशियों को चुनने वसंपादित करने में सहायता करता है, जिनको आप चैनित करना चाहते हैं, काट चाट करना चाहते हैं, आकरती में परिवर्तन करना चाहते हैं, अत्वा गुमाना चाहते हैं उपकरण टूल का चैन आपको विभिन उपकरण उपलब्द कराता है जिससे आप आकरिती बना वसंपादित कर सकते हैं यह उपकरण है पैंसिल, रंग भरना, लिखना, मिटाना, रंग उठाना और बड़ा करना ब्रश में नीचे की और खुलने वाला एक मेन्यू होता है जिससे आप चित्र बनाने के लिए विभिन प्रकार के ब्रशों का चैन कर सकते हैं आकरतियां विकल्प से आप अपने चित्र को विभिन आकरतियां दे सकते हैं रंग विकल्प से आप अपने चित्र में विभिन रंग भर सकते हैं। प्रतेक प्रेश्ण के लिए सही विकल्प चुने। सही है अच्छा प्रयास। सही है अच्छा प्रयास। सही है अच्छा प्रयास। सही नहीं है रिपया पुनह प्रयास करें। सही है अच्छा प्रयास। दीदी तुमने यहां भी कहा था कि Microsoft Windows के विप्रीत यहां मुफ्त ओप्रेटिंग सिस्टम भी उप्लब्ध हैं। क्या तुम इसके बारे में और ज़्यादा जानती हो। हां रोहन, Linux एक बहुत प्रसिद्ध मुक्त अथवा खुले स्रोध का ओप्रेटिंग सिस्टम है। यह सॉफ्ट्वेर सबके लिए मुफ्त है। और इंटरनेट से डाउनलोड भी किया जा सकता है। चलो, हम इस पर नजर डालते हैं। Linux, Unix, ओप्रेटिंग सिस्टम एक बहुत ही जानामाना वर्जिन है। जो Linus Storewalls द्वारा विक्सित किया गया है। Linux, Microsoft Windows जैसे दूसरे ओप्रेटिंग सिस्टम की तरह होता है। Linux की सबसे खास बात यह है कि यह बहुत ही गतिशील है। उप्योग करता इस सौफ्टवेर को विक्सित करने, संशोधन करने अथवा प्रसारत करने के लिए स्वतंत्र है। Linux को दो अलग तरीकों से प्राप्त किया जा सकता है। फ्री डाउनलोड अथवा वितरन का उप्योग कर। Linux दुनिया भर में करोडों उप्योग करताओं द्वारा सफलता पूर्वक उप्योग किया जा रहा है। Linux की सभी आवश्यक भागों को इंटरनेट से बिलकुल मुफ्त डाउनलोड किया जा सकता है। Linux उप्योग करने का एक वेकलपिक रास्ता है जो विभिन कमपनियों द्वारा पेश किया जा रहा है। और जिसमें विवित प्रकार के एप्लिकेशन वो इंस्टॉल करने वाले प्रुग्राम जुड़े हैं, जो Linux के अधिश्ठापन को आसान कर देते हैं। एक बहुत प्रसिद Linux का वितरन करता होता है जिसे Ubuntu कहते हैं, जो Conical Company द्वारा वितरित किया जाता है। अब हमें Ubuntu के बारे में सीखना चाहिए। Ubuntu एक स्वतंत्र मुक्त सॉफ्ट्वेर प्लेटफॉर्म है, जो स्मार्टफोन, टाबलेट और कंप्यूटर के द्वारा हर जगा चलाया जाता है। Ubuntu में एक Graphical User Interface या GUI होता है, जो इसे Windows अथवा Android जैसे दूसरे प्रशुलित ओपरेटिंग की तरह बनाता है। Ubuntu के Version 12.10 Default Desktop वातावरन के रूप में Unity का उपयोग करता है। Unity Desktop प्रश्ट भूमी और दो बार रखता है, जिसे Menu Bar और Launcher कहते हैं। Menu Bar डेस्टॉप के शीर्षपर स्थित क्षेतिज पट्टी है। Launcher एक खड़ी पट्टी है, जो Menu Bar के बाई तरफ होती है। Menu Bar में सामाने कारे शामिल होते हैं, जो Ubuntu 12.10 में उपयोग होते हैं, जो Icons Menu Bar के दाहिने तरफ होते हैं, उसे संकेतक ख्षेत्र कहते हैं। Keyboard सूचक आपके Keyboard, Layout चुनने और Keyboard प्रात्मिकताओं को बदलने की अनुमती देता है। संदेश सूचक में सभी Social Application को शामिल किया जाता है, जो ततकाल Instant Messenger Client, Email Client, Micro Blogging Application और दूसरे समान Application को सम्मिलित रखता है। Network सूचक आपको तार्युक्त अथवा तार्मुक्त Network को आसानी से जोडने और Network Connection को प्रबंधित करने की अनुमती देता है। ध्वनी सूचक ध्वनी की मात्रा के रूप में अच्छी तरह से उप्योग अपने Music Player और ध्वनी सेटिंग्स समायोजित करने के लिए एक आसान तरीका प्रदान करता है। घड़ी सही समय प्रदर्शित करती है और कैलेंडर समय और तारीक सेटिंग्स का उप्योग करने के लिए आसान तरीका उप्लब्ध कराता है। User Menu आपको अलग-अलग उप्योग करता हों और Online सामगरी और उप्योग करता हातों के बीच परिवर्तन करने की अनुमती देता है। एक सत्र या सेशन सूचक सिस्टम सेटिंग का उप्योग करने, सौफ्ट्वेर अप्डेट करने, प्रिंटर, डिवाइस को लॉग करने के लिए सेशन विकल्प प्रदान करने, सेशन से लॉग आउट होने, कम्प्यूटर को पुनह आरंभ करने या पूरी तरह से बंद करन के लिए आसान तरीका उपलब्ध कराता है एप्लिकेशन मेन्यू एक प्रणाली है जहां किसी एप्लिकेशन में विभिन कारे जैसे परिवर्तन करने देखने आदी को निश्पादित किये जा सकते हैं अन्ने जी यू आई वातावरन के विपरीत यूटिलिटी में आवेदन म मेन्यू बार के बाई और स्थित है एक विश्विष्ट आवेदन को देखने के लिए आप सूचक का प्रयोग करके डेस्क्टॉप के मेन्यू बार पर आवेदन आईकन के लिए माउस को स्थाना अंतरित कर सकते हैं यह है डेस्क्टॉप के मेन्यू बार में खुद को उपर रखकर application को सक्षम करेगा इसलिए इस application को देखा और इस्तेमाल किया जा सकता है Mouse को menu bar से दूर ले जाने पर desktop फिर से दिखाई देने लगता है Utility का वह feature जो application दिखाता है application के menu केवल जब जरूरत होती है जब ये netbook और laptop उपयोग करताओं के लिए फायदे मंद होता है और इसे अधिक मुक्त workspace प्रदान करता है उर्धवादर पटी के icons जो screen के बाई तरफ होते हैं launcher कहलाते हैं जब यह launcher चलाया जाता है तो यह सक्रिया icons के application को आसान पहुँच प्रदान करता है launcher में सबसे उपर पहला icon dash कहलाता है जो एक निरनायक खोज वो मूल तत्व है एक application को launcher से run करने अथवा पहले से run हो रही application को प्रदर्शृत करने के लिए application icon पर क्लिक करते हैं foreground में application अपने icon के दाहिनी तरफ एक अकेले सफेद त्रिकोंड के द्वारा संकेतिक किया जाता है launcher की द्वारा application जोडना और हटाना एक application को जोडने के लिए launcher के application icon पर दाहिने क्लिक करके और launcher के lock का chain करके application को run करें लॉंचर से एक एप्लिकेशन को हटाने के लिए पहले एप्लिकेशन आइकन पर दाहिने क्लिक करें, फिर अनलॉक से लॉंचर का चैन करें. डैश एक उजार है, जिसकी मदद से आप कम्प्यूटर पर एप्लिकेशन वो फाइलों का तेजी से पता लगा सकते हैं, वो उन तक पहुँच सकते हैं. डैश का पता लगाने के लिए लॉंचर के सबसे उपर वाले आइकन जिस पर अबंटू का प्रतीक चिन बना हो पर क्लिक करें. डैश आइकन का चैन करने पर एक और विंडो खुलेगी, जिसमें सबसे उपर सर्च बार के साथ ही हाल में इस्तेमाल की गई एप्लिकेशन, फाइल और डाउनलोड का संग्रह भी होगा. डैश आपको स्थानिय स्तर वसुदूर की सूचनाय खोजने की अनुमती देता है. डैश की मुखे विशेशताएं. डैश की दो मुखे विशेशताएं हैं. फाइलें, वफोल्डर ढूनना और एप्लिकेशन को ढूनना. वर्कस्पेश आपको एप्लिकेशन को एक समूह में करने की अनुमती है, जो अव्यवस्था को कम करता है, और डैस्टॉप नविगेशन में सुधार लाता है. मूलभूत रूप से अबंटू में चार वर्कस्पेश होते हैं. एक वर्कस्पेश से दूसरे वर्कस्पेश पर जाने के लिए लॉंचर पर वर्कस्पेश स्विचर पर क्लिक करें. यह एप्लिकेशन आपको एक वर्कस्पेश से दूसरे वर्कस्पेश पर जाने की अनुमती देता है. विंडोज को बंद करना, अधिक्तम करना, न्यूनतम करना, वो बहाल करना न्यूनतम बटन विंडोज को वर्तमान में दिखाई पढ़ने वाली स्क्रीन से हटा कर उसे लॉंचर में रखा देता है अधिक्तम बटन एप्लिकेशन को Windows की पूरी स्क्रीन पर फैला देता है Windows को बंद करने के लिए विंडो के उपर बाइ कोने पर दिये हुए क्रॉस बटन पर क्लिक करें विंडो को वर्क स्पेस पर इधर उधर ले जाने या हटाने के लिए माउस के पॉइंट को विंडो के टाइटल बार पर ले जाएं और माउस के बाए बटन से क्लिक करें तथा बाए बटन को दबाए रखते हुए विंडो को खीचें विंडो का आकार बदलने के लिए माउस पॉइंटर को विंडो सिरे पर या कोने पर ऐसे रखें कि माउस पॉइंटर दो तरफा तीर में परिवर्तित हो जाएगा जिसे Resize आइकॉन कहते हैं माउस के Buy बटन से क्लिक करें तथा Buy बटन को दबाई रखते हुए विंडो को खीचें कम्प्यूटर पर फाइल का पता लगाने के दो तरीके हैं सीधे launcher के डैश के माध्यम से जिस फोल्डर में फाइल रखी गई हो का पता लगाकर उस तक पहुँचना या सामाने तह उपयोग में लाए जाने वाले फोल्डरों वहाल में ही प्रयुक्त फाइलों में फाइल वफोल्डर टूल का प्रयोग करना Go menu सामाने तह प्रयोग में आने वाली फोल्डरों की सूची होती है Go में जाने के लिए अपने माउस को बार पर सबसे उपर ले जाएं और Go को चुने तब इस मेन्यू कम्प्यूटर पर क्लिक करके अपने कम्प्यूटर की फाइलें खोजें यदि आप Home Network स्थापित करते हैं तो आपको साजा की गई फाइल या फोल्डरों के लिए मेन्यू में आइटम मिल जाएगा Home फोल्डर का प्रयोग व्यक्तिगत फाइलों को संग्रहित करने के लिए किया जाता है यह है उप्योग करता के Login नाम से Mail खाता है इसमें बहुत सारे वे फोल्डर होते हैं जो इंस्टॉलेशन के दोरान अपने आप बन जाते हैं इसमें Desktop दस्तावेज, Download, Music, संगीत, चित्र, Public, Templates और वीडियो शामिल है Nautilus File Manager जैसे विंडो के पास File वो फोल्डरों को खोजने के लिए Window Explorer होता है उसी प्रकार Ubuntu File वो फोल्डरों को खोजने के लिए डिफॉल्ट रूप से Nautilus File Manager का प्रयोग करता है दीदी, Nautilus File Manager कहां है? Nautilus File Manager विंडो Desktop पर एक फोल्डर पर डबल क्लिक करो Nautilus File Manager विंडो खुल जाएगी Default विंडो में निम्न किशेष्टाएं होती है Menu Bar, Title Bar, Tool Bar, Buy a Pan व दाया Pan Nautilus नविगेट करने के निम्न पद है फोल्डरों के बीच नविगेट करने के लिए Nautilus File Manager के बाय पैन में पुस्तक चिन्हों का प्रयोग करें वापस जाने के लिए Path Bar में फोल्डर के नाम पर क्लिक करें एक दिखने वाले फोल्डर पर डबल क्लिक आपकी उसे नविगेट करने में सहायता करेगा Nautilus के साथ फाइल को खोलने के लिए उसके आइकन पर डबल क्लिक करें अथवा आइकन पर दाया क्लिक करें और Open With के विकल्पों में एक को चुने Nautilus में एक नया फोल्डर बनाने वा सेफ करने के लिए पहले फाइल पर क्लिक करें और फिर Create New फोल्डर पर क्लिक करें उसके बाद बनने वाले डिफॉल्ड फोल्डर का नाम अंटाइटल्ड फोल्डर को इच्छा नुसार नाम दें यह Nautilus में सुरक्षित हो जाएगा फाइल या फोल्डर को कॉपी करने या प्रतिलिपी बनाने के स्टेप्स हैं पहले Edit पर क्लिक करें फिर Item पर क्लिक करें अथवा Right क्लिक करें और Pop-up मेन्यू से कॉपी चुने अब आप कॉपी की गई फाइल को इच्छित स्थान पर पेस्ट करें कई Nautilus Windows का प्रयोग करना आप निम्न प्रकार से कई Nautilus Windows भी खोल सकते हैं पहले File बनाए तब New Window पर क्लिक करें यह नई विंडो खोलेगा और आपको फाइलों या फोल्डरों को दो स्थानों से ड्राग करने की अनुमती देगा नया टाब खोलने के लिए पहले File पर क्लिक करें फिर New Tab File की ब्राउजिंग के लिए प्रयोग किये जाने वाले स्थान के उपर दो टाब युक्त एक नई पंक्ती खुलेगी दूसरा पैन खोलने के लिए View पर क्लिक करें फिर Extra पैन पर यह आपको टाब या विंडो के मध्य स्विच किये बिना ही दो स्थानों पर एक साथ देखने की सुविधा देता है आप Nautilus या Dash का प्रयोग कर File या Folder को खोज सकते हैं पहले Nautilus में Go, Search for File पर क्लिक करें या Control के साथ F दबाएं फिर जो खोजना चाहते हों उसे टाइप करें डैश में सबसे उपर सर्च बार में आप केवल खोज का टर्म टाइप करें Ubuntu में Libre Office सबसे अधिक लोकप्रिय सुईट है जो Default रूप से स्थापित होता है यह भी वैसी ही कारे प्रणाली उपलब्ध कराता है जैसे के Microsoft Word, Excel, PowerPoint सिर्फ इसके की यह एक मुक्त स्वतंत्र सॉप्टवेर है इन सभी एप्लिकेशनों तक launcher के द्वारा पहुँचा जा सकता है इसमें निम्न घटक शामिल है जो दूसरे ओपरेटिंग सिस्टम में अलग-अलग नामों से पाए जाते हैं Writer, Word Processor, Clack, Spreadsheet, Impress, Presentation, Draw, Drawing Sheet, Base, Database, Math, Equation, Editor क्या मुक्त स्वतंत्र सॉप्टवेर के विशे में सीखना मज़िदार नहीं था? चलो, अब हम लोग मज़िदार गतिविधी में भाग लेंगे प्रते एक प्रेश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयास सही है अच्छा प्रयास सही नहीं है रिपया उनह प्रयास करें सही है अच्छा प्रयास सही है अच्छा प्रयास तीदी के मुबाइल फोन वर टाबलेट भी कम्प्यूटर की तरह ओपरेटिंग सिस्टम रखते हैं? हाँ रोहन आजकल मुबाइल फोन वर टाबलेट भी सिंबियन ओपरेटिंग सिस्टम होता है हाँ बिल्कुल चलो यहां से शुरू करते हैं कि एक मुबाइल फोन में विभिन सुविधाओं का प्रयोग कैसे करते हैं? सबसे पहले यह सीखते हैं कि मुबाइल फोन से कॉल कैसे करते हैं कॉल करने के लिए की पैड पर फोन नमबर टाइप करें यदि आपके पास स्मार्ट फोन है तो होम स्क्रीन पर फोन आइकन पर जाएं और उस पर टाब दें आप स्क्रीन पर नमबर पैट देखेंगे, जिस नमबर पर आप बात करना चाहते हैं, उसे टाइप करें, उसके बाद बाई तरफ हरा बटन अथवा उत्तर बटन दबाएं, स्मार्ट फोन होने पर हरे बटन पर टैप दें, स्क्रीन तरशाएगी कि नमबर डायल हो रहा है, क कनेक्ट हो रहा है, इस तरह आप कॉल कर सकते हैं, कॉल समाप्त करने के लिए लाल बटन दबाएं, अथवा लाल बटन पर टैप दें, अब हम सीखते हैं कि कॉल का उत्तर कैसे दें, अथवा निरस्त कैसे करें, जब आपके फोन की घंटी बजे, तो उत्तर देने के लिए ह दाएं से बाएं स्वाइप करें हम पिछले मिलाए गए नमबर पर कॉल कैसे कर सकते हैं? आसान है पहले होम स्क्रीन पर बाएं तरफ के हरे बटन को दबाएं यह सभी डायल किये गए, प्राप्त किये गए, वह चूटे नमबरों की सूची दिखाएगा स्मार्टफोन होने पर फोन आइकन पर टैप दें यह सभी डायल किये गए, प्राप्त किये गए, वह चूटे नमबरों की सूची दिखाएगा उसके पश्चाद नमबर चुने और हरा बटन दबाएं इसी तरह स्मार्टफोन होने पर नमबर पर टैप दें नमबर की डायल होने लगेगा आप call इतिहास इस तरह देख सकते हैं पहले standby mode में menu दबाए smartphone होने पर phone icon पर tap दें तब call register या call इतिहास या call log चुने उसके बाद यह प्राप्त call, छूटी call, डायल की गई call के तीन टाब दिखाएगा फिर जिस टाब को आप देखना चाहते हैं उस पर click करें यह आपको call की सूची, समय, वतिथी के साथ दिखाएगा smartphone होने पर सभी call एक ही सूची में दिखेंगी हरा तीर प्राप्त call नीला तीर डायल की गई call वललाल तीर जूटी call दर्शाता है आप नंबर पर call कर सकते हैं, नंबर को संपर्क बुक में सुरक्षित कर सकते हैं या उस पर संदेश भेज सकते हैं phone में ध्वनी का स्तर को निम्न रूप से अनुकूल करते हैं सबसे पहले phone की मुख्य स्क्रीन में menu बटन दबाएं फिर विकल्प menu में सेटिंग पर क्लिक करें उसके बाद सेटिंग menu में sound या audio विकल्प चुने उसके बाद sound menu में volume विकल्प ढूंडे ringer या ringtone में volume control पाए जाते हैं अंत में speaker विकल्प पर चुने वो keypad को उपर नीचे कर volume level सेट करें आपके smartphone में आवाज नियंत्रित करने वाले बटन बाहर होते हैं मात्र इधर उधर दबा कर आवाज की प्रबलता नियंत्रित की जाती है मैं अपने मित्र का phone number वो अमित का नाम शामिल करना चाहता हूँ मैं कैसे कर सकता हूँ आप नया संपर्क ऐसे जोड सकते है जब phone standby mode में हो तो menu दबाए smartphone होने पर phone icon पर tap दें तब menu विकल्प में अपने phone की phone book पर जाए यह home screen पर phone के एक चित्र अथवा शब्द phone, phone book या संपर्क से दिखाई गई होगी अब उपलब्ध विकल्पों में new contact का चैन करें पहले जिस संपर्क को आप जोडना चाहते हैं उसका number area code स्क्रीन पर दिखने वाले form पर भरें smartphone में number pad वा अंक टाइप करें add to contact पर tap दें और तब create new contact पर और तब form में उप्युक्त स्थानों पर अपने मित्र का पहला वा अंतिम नाम लिखें तब उसे संरक्षित करने के लिए save या add to contact दबाएं tap देना सुनिश्चित करें अब नया संपर्क अपने mobile में जुड़ जाएगा फोन में पहले से ही संरक्षित संपर्क के विम्रण में edit करने के लिए संपर्क का नाम चुने edit का चैन करें tap दें सही विम्रण टाइप करें और फिर save का चैन करें tap दें अब मैं आपको सिखाती हूँ कि संदेश कैसे भेजते हैं पहले stand by mode में menu दबाएं तब संदेश सेवा फिर लिखित संदेश फिर संदेश बनाएं का चैन करें एक स्मार्ट फोन में home screen पर messaging icon टूंडे उस पर tap दें आप देखेंगे कि संदेशों की सूची खुलेगी संदेश बनाएं संदेश लिखें को चुने स्मार्ट फोन में right message icon पर tap करें टेक्स्ट बॉक्स में संदेश लिखें चित्र या कुछ अन्य जोडने के लिए विकल्प का चैन करें फिर insert object दबाएं स्क्रॉल कर नीचे वांचत पिच्चर या object आएं view फिर insert दबाएं नियत स्थान पर प्राप्त करता का नंबर लिखें अत्वा यदि आप सुरक्षित किये हुए किसी संपर्क को संदेश भेजना चाहते हैं तो phone book पर क्लिक करें संपर्क का चैन कर OK पर क्लिक करें स्मार्ट फोन में प्राप्त करता के नाम के कुछ अक्षर टू कॉलम में लिखें आप देखेंगे कि contact book से नाम की सूची प्रकट होगी वांचत नाम पर टाप दें भेजने के लिए भेजें पर क्लिक करें या टाप दें प्राप्त करता को मेसेज भेज दिया जाएगा मुख्य सूची पर वापस आने के लिए समाप्त या निरस्त पर क्लिक करें टाप दें आप अपना संदेश ऐसे पढ़ सकते हैं जब आपको संदेश प्राप्त होता है तो आप होम स्क्रीन में सबसे उपर लिफाफे का निशान का आइकन देखेंगे आप स्क्रीन पर एक बॉक्स में एक मेसेज रिसीवड लिखा हुआ देखेंगे नए संदेश को देखने के लिए शो दबाएं संदेश पढ़ें दीदी, क्या हम मोबाइल फोन के दुआरा इंटरनेट का प्रयोग कर सकते हैं? बिल्कुल रोहन, तुम कर सकते हो यह तो बहुत अच्छा है मोबाइल फोन दुआरा इंटरनेट का प्रयोग करने के लिए हमें क्या चाहिए होगा? मोबाइल फोन दुआरा इंटरनेट का प्रयोग करने के लिए आपको चाहिए होगा एक मुबाइल फोन जो इंटरनेट एक्सेस या उपयोग को समर्थित करता हो एक मुबाइल फोन सेवा जो डेटा संचुरन का समर्थन करती हो जैसे 2G, 3G और Wi-Fi फोन द्वारा इंटरनेट तक पहुँशने के लिए डेटा सेटिंग के साथ मुबाइल सर्विस प्रोवाइडर से एक खाता बहुत सारे मुबाइल फोन डाटा एकाउंट सेटिंग के साथ ही आते हैं यदि आपका नहीं है तो आपको सेवा प्रदाता के ग्राहक सेवा के इंदर से बात करनी चाहिए आप अपने स्मार्टफोन पर मुबाइल इंटरनेट सेवा इस तरह स्थापित कर सकते हैं पहले अपने स्मार्टफोन के सेटिंग मेन्यू पर नविगेट करें स्मार्टफोनों में यह एप्स मेन्यू के सेटिंग आइकाउन के माध्यम से या कभी-कभी notification बार के माध्यम से किया जा सकता है Setting menu में आपको wireless वर network settings खुजनी होगी ज्यादतर उपकर्णों में more या more settings बटन जो भी उपलब्द हो उस पर click करें जब wireless और network setting हो जाती हैं तो आप internet, wifi या mobile network के माध्यम से जोड सकते हैं Wi-Fi से जुडने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें पहले setting विकल्प से अत्वा notification menu में Wi-Fi बटन को क्लिक करके Wi-Fi विकल्प को चालू करें तब आपको उपलब्द internet, networkों की सूची दिखाई देगी यदि आपने Wi-Fi network पहले से ही save कर रखा है तो यह है automatic ही जुड जाएगा अन्य था आपको Wi-Fi network जिसे आप जोडना चाहते हैं चुनना होगा यदि password की आवशक्ता हो तो उसे इंटर करें और connect पर क्लिक करें इंटरनेट का उपयोग करने के लिए इंटरनेट ब्राउजर का उपयोग करें इंटरनेट के लिए mobile network जोडना पहले wireless वर network विकल्प में अधिक setting या more setting विकल्प पर जाएं तब mobile network पर क्लिक करें वहाँ आपको mobile data check box को check करना होगा अब इंटरनेट तक पहुँशने के लिए इंटरनेट ब्राउजर का उपयोग करें कीपैड आधारित फोनों में भी हर कोई बड़ी आसानी से इंटरनेट का उपयोग कर सकता है पहले menu में जाएं फिर इंटरनेट चुने तब या तो home page का चैन करें अन्यथा home screen में शूने को कुछ क्षण के लिए दबा कर रखे उसके पश्चात web address इंटर करें और go to address का चैन करें तब address इंटर करें और ठीक है का चैन करें वेब खोजने के लिए यदि आप पहली बार सर्च कर रहे हों तो सर्च का चैन करें और खोजे जाने वाले विशे को दर्ज करें और सर्च का चैन करें मेरी मुबाइल में रेडियो है मैं उसे कैसे सुन सकता हूँ रेडियो सुनने के लिए पहले stand by mode में menu दबाएं तब मीडिया और फिर रेडियो पर जाएं स्मार्ट फोन हुने पर menu में रेडियो आइकॉन पर टाप दें फिर फोन को संगत हेंड़ से जोड़ें यह एक एंटीना की तरह कारे करता है उसके बाद automatic अथवा manual tuning विकल्प का चैन करके जो रेडियो चैनल आप सुनना चाहते हैं का चैन करें चैनल सेब करें का विकल्प चुन्ग चैनल सुरक्षित करें तब उपर नीचे स्क्रॉल कर volume सेट करें रेडियो बंद करने के लिए विकल्प फिर बंद करें का चैन करें टाप दें मुझे यह भी बताने दें कि mobile phone पर गाना कैसे बजाते हैं पहले standby mode में menu दबाए तब phone में उपलब्द application को देखने के लिए multimedia menu खोले music application, media या gallery के रूप में दर्शाया गया हो सकता है तब music या sound का चैन करें smartphone होने पर menu में radio icon पर टाप दें अपने media player पर उपलब्द गाने, browse करें वो उन में से अपनी device पर बजाने के लिए एक का चैन कर बजाएं गाना बजना रोकने अथवा उसे पुनह बजने देने के लिए play, pause play को डबाएं, टाप दें एक ही बटन play और pause के लिए कारे करता है music player से निकलने के लिए बाहीं तरफ के लाल बटन को दबाएं अब यहां कुछ तरीके हैं कि mobile phone से फोटो कैसे लें पहले standby mode में menu दबाएं, तब media चुने और फिर camera चुने smartphone होने पर camera icon ढूंड कर उस पर tap दें तब display screen को view founder की तरह प्रयोग करें उपर नीचे खिसका कर zoom in और zoom out कर सकते हैं smartphone में अपनी उंगलियों की चुटकी को फैला कर अथवा सिकोड कर screen को फैला कर display का आकार बड़ा वचोटा कर सकते हैं फोटो लेने के लिए select या हां बटन का चैन करें smartphone में camera icon ढूंड कर उस पर tap कर photo कीजें save button को दबा कर photo save करें smartphone में photo, album या gallery में swim ही save हो जाती है यह कुछ तरीके हैं जिससे video record किया जा सकता है menu में जाकर photo और फिर video camera का चैन करें smartphone होने पर camera icon पर tap दें स्क्रीन के प्रदर्शन को view founder की तरह प्रयोग करें zoom in और zoom out करने के लिए उपर नीचे स्क्रॉल करें smartphone में अपनी उंगलियों की चुटकी को पहला कर अधवस सिकोड कर से screen पर प्रदर्शन क्षेतर का आकार पदल सकते हैं recording चालू करने के लिए record को चुने smartphone में होने पर screen पर मौजूद छोटे लाल आइकॉन पर टाप दें recording को रोकने के लिए stop दबाएं smartphone में होने पर लाल आइकॉन पर फिर से टाप दें सनरक्षित करें बटन को दबा कर photo सुरक्षित करें smartphone में photo, album या gallery में स्वैम ही सनरक्षित हो जाती है mobile phone वा smartphone तीवर गणना के लिए उप्योगी है यह कैसे संभव है? calculator के द्वारा calculator प्रयोग करने के तरीके हैं पहले stand by mode में menu दबाएं तब organizer और फिर calculator का चैन करें smartphone होने पर में calculator आइकॉन में धूने और उस पर टाप दें phone के number pad का प्रयोग कर number लिखें फिर जोडने, घटाने, गुणा करने वभाग function का चैन करें फिर दूसरा अंक लिखें उत्तर जानने के लिए बराबर का चिन्ह दबाएं या टाप दें धन्यवाद दीदी आपके कारण मुझे mobile phone के बारे में इतनी जानकारी प्राप्त हुई मुझे tablet में भी दिल्चस्पी है किया आप उनके बारे में जानती हैं? हाँ, बिल्कुल रोहन, चलो हम tablet के बारे में जानते हैं tablet computer के छोटे, हलके और अधिक प्रवंधनिये रूप हैं फेतार रहित वले जाने योगे यंत्र हैं जिनमें सूचनाओं तक पहुँशने के लिए अथवा प्रोसेस करने के लिए स्पर्श इन्पुट की तरह प्रयोग होता है tablet में वह उपरेटिंग सिस्टम होते हैं जो graphical user interface GUI उपलब्द कराते हैं और एपलिकेशनों को चला सकते हैं tablet के सुपरसिद ओपरेटिंग सिस्टम है Android, Windows व आई ओएस tablet मुख्यता दो भागों में पाटे चा सकते हैं phone सुविधा के साथ तथा call सुविधा के बिना tablet जो call सुविधा के साथ होता है उसमें SIM card के लिए खाचा बना होता है आपको call करने के लिए, प्राप्त करने के लिए तथा संदेश भेजने वप्राप्त करने के लिए एक SIM card तथा किसी mobile network का connection की आवशक्ता होगी tablet जिसमें call सुविधा नहीं होती है उसमें SIM card के लिए slot नहीं होगा लेकिन उसमें अन्य सभी विशेष्टाएं समान होती है तब भी आप internet के प्रेयोग से call करने में समर्थ होंगे चलो अब हम tablet की कुछ विशेष्टाओं के बारे में जानते हैं अधिकता tablet निम्न उदेशियों के लिए प्रेयोग होते हैं कॉल करने के लिए, call प्राप्त करने के लिए म्यूजिक फोटो वविडियो अन्य से साजह करने के लिए निम्न तरीके से tablet पर music सुना जा सकता है सर्वप्रतम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं तब Music पर टाप देकर पार्ष या Background संगीत इंटरफेस को एंटर करें. अब आपको Music फाइल सुची को हाल ही में Album कलाकार, गीत, प्ले लिस्ट या शैलियों में उचित विकल्प का चैन करके वर्गिकृत कर सकते हैं. फिर गानों को एक सेकिंड के लिए दबाएं, टाप दें जिससे विकल्प मेन्यू प्रकट हो जाएगी. इसके बाद आप Play, Add to Play List, Shop for Artist, Delete या Search विकल्पों में से किसी एक का चैन कर सकते हैं. तब Play पर टाप देकर पार्ष रसंगीत इंटरफेस को एंटर करें और फिर बजाने के लिए गानों पर टाप दें. निम्न तरीके से टाब अप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं और कैमरा आइकॉन पर टाप देकर कैमरा इंटरफेस को एंटर करें. तब Photo Mode जुन्ने इच्छित Photo Mode पर टाप दें. कैमरे को विशे की और केंदरित करें. आटो फोकस को सक्रिय करने के लिए स्क्रीन पर किसी स्थान को छुएं और रखें. फोटो लेने के लिए उंगली उठाएं. टाबलेट से वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए सर्व प्रथम एप्लिकेशन मेन्यू पर जाएं और कैमरा आइकॉन पर टाप देकर कैमरा इंटरफेस को एंटर करें. तब वीडियो मोड चुनने के लिए Photo Mode में पसंद कि फोटो या वीडियो को मिटाने के लिए इस पर टाप दें. आप फोटो और वीडियो इस तरह देख सकते हैं. पहले एल्बम ढून कर उस पर टाप दें, फिर जिस फोटो या वीडियो को देखना चाहते हैं उस पर टाप दें, आगे की फोटो देखने के लिए बाई और धके लें, तथा पीछे की फोटो या वीडियो देखने के लिए दाई और धके लें, वीडियो देखने के लिए न इस वीडियो को आप देखना चाहते हैं उस पर टाप दें। यदि प्लेबैक नियंतरन प्रदर्शित नहीं हो रहे हैं तो उन्हें देखने के लिए स्क्रीन पर टाप दें। वीडियो रोकने के निम्नपद हैं। जब वीडियो चल रहा हो तो प्लेबैक नियंतरन देखने क पर टैप दें। उसके बाद वीडियो को रोकने या चलाने के लिए पॉज या री स्टार्ट पर टैप दें। वीडियो पीछे करना अथवा तेजी से आगे बढ़ाने के पद है। पर टैप दें। पूर्वस्थापित किताबों में से जो किताब पढ़नी हो उसका चैन करें। फिर किताब पढ़ना प्रारंब करने के लिए बुक्स आइकान पर टैप दें। आइम एप इमेल पतों का उप्योग इमेल भेजने वप्राप्त करने के लिए कर सकते हैं। चलिए हम आपको टैबलेट में इमेल लिखने के तरीकों के बारे में बताते हैं। मेनियो में इंटरनेट ब्राउजर आइकान पर क्लिक करें। फिर इमेल आइकान पर क्लिक करें। एक विंडो खुलेगी जिसके शीर्ष पर एक शेतिच बार होगा। जिस इमेल सर्विस प्रदाता का उप्योग करना चाहते हूं। उसका यूरल एंटर करें। उदाहरन के लिए www.gmail.com अब दिये गए स्थान पर यूजर नेम वह पासवर्ट डालें। वह साइन इन पर टाप दें। यहां इस प्रष्ट पर कंपोज या राइट निउपर टाप दें। नई विंडो में सेवा में केक शेत्र में प्राप्त करता का ईमेल आईडी गरें। बीच के खालि स्थान में संदेश एंटर करें। तद पर शात सेट पर टाप दें। प्राप्त इमेल को पढ़ने के लिए पहले जब आपको कोई इमेल प्राप्ट होगी तो स्क्रीन पर सबसे ऊपर एक लिफाफा बन कर आएगा आइकॉन को देखने के लिए स्क्रीन को नीचे खिसकाएं यता करम मेन्यू में इमेल भेजने वाले के आइकन पर जाएं अब आइकॉन पर टाप दें स्क्रीन पर आपका मेल इन बॉक्स खुल जाएगा, इमेल पर टैप दें और उसे पढ़ें हम किजी फाइल गो टैबलेट पर कैसे जूनते हैं? टैबलेट में फाइल या फोल्डर ढूनने के दो तरीके हैं आप या तो टैबलेट पर स्थापित फाइल मेनेजर का प्रयोग करें या तो होम स्क्रीन पर स्थित ओनलाइन सर्च इंजन का प्रयोग करें फाइल मेनेजर का प्रयोग करके होम स्क्रीन पर फाइल मेनेजर या फाइल ब्राउजर आप ढूने उस पर टैप दें यह सबसे उपर My File दिखाएगा सूची से बांचित फाइल या फोल्डर को ढूड़े उसे खोलने के लिए उस पर टैप दे सर्च इंजन का प्रयोग करके Home स्क्रीन पर Magnifying Glass की तरह दिखने वाले सर्च आइकॉन को ढूड़े उस पर टैप दें जिससे एक नई विंडो प्रकट होगी आप देखेंगे कि उस पर एक शैतिच टैप में सर्च लिखा होगा उसमें जो सूचना आप ढूनना चाहते हैं उसके पहचान शब्द लिखें Online Search का परिनाम स्क्रीन पर आजाएगा इसको खोलने के लिए वांचित पर टैप दें